हेलो बच्चों, बच्चों अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 7 एक्सरसाइज 1.4 का। एक चीज़ बता दूं क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले कि क्वेश्चन नंबर 6 मैंने नहीं करवाया है क्योंकि सेम क्वेश्चन हमारा पिछली एक्सरसाइज में था, जहाँ पे क्या था कि भाई एक क्लास में टेस्ट हुआ है, मैडम ने करेक्ट मार्क्स के 5 नंबर दिए, इनकरेक्ट के माइनस टू दिए, बच्चों ने अटैम्प्ट नहीं किया तो उसके 0 मार्क्स, यही था ना। तो सेम इस टाइप का क्वेश्चन यही है, आप बिल्कुल इसी तरीके से करो, ये सॉल्व हो जाएगा। फिर भी ना हो तो कमेंट बॉक्स में डाल देना, उसको हम सॉल्व कर लेंगे। ठीक, क्वेश्चन है 7 की, an elevator descends into a mine shaft at the rate of 6 meter per minute. Okay ji, then if it descent starts from 10 meter above the ground level, how long it will take to reach the minus 350 meter. अब क्वेश्चन क्या है, इसको मैं डायग्राम से समझाता हूँ। देखो ये मान लो ये हमारा ग्राउंड है, ठीक है, ये क्या चीज़ है, हमारा ग्राउंड लेवल। अब ग्राउंड लेवल से हमारे पास क्या चीज़ है, एक हमारे पास एलिवेटर है यहाँ पे, मान लो इस तरफ। एलिवेटर क्या चीज़ होती है, एलिवेटर मतलब लिफ्ट है हमारे पास, ठीक है, जो ऊपर नीचे चढ़ सकती है। यहाँ पे कोई बंदा है, बैठा है, जो भी कर रहा है, ठीक है। देखो अब ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, ये है 10 मीटर, ठीक है, 10 मीटर अबव है ना। अब क्या होता है कि if it descends, descends का मतलब नीचे जाना, ये नीचे जाना स्टार्ट होती है, ठीक है, ये नीचे जा रही है ऐसे। तो पहले एक चीज़ बता दूं कि जो ये नीचे जा रही है, इसकी नीचे जाने की जो हमारे पास क्या है कि 6 मीटर जाती है एक मिनट में, ओके, 6 मीटर एक मिनट में। जब वो नीचे जाना शुरू करती है तो how long it will take to reach negative 50 metre, negative 350 metre, यानी कि मान लो ये पॉइंट, ठीक है, ये पॉइंट क्या है, नेगेटिव 350 मीटर ग्राउंड लेवल से, ओके, ग्राउंड लेवल से। तो ये हम क्या कहेंगे, ग्राउंड लेवल से बिलो नेगेटिव 350 मीटर, ओके। तो इस लिफ्ट को यहाँ तक आना है, ठीक है ना, इस लिफ्ट को हमें यहाँ तक लाना है एलिवेटर को। तो वो कहता है कि कितना टाइम लेगी भाई, 6 मीटर जाती है वो पर मिनट, है ना, हर एक मिनट में 6 मीटर नीचे चली जाती है। और ये अभी यहाँ पे है ऊपर 10 मीटर ऊपर है ग्राउंड लेवल से, और इसको 350 मीटर नीचे जाना है, कहाँ पे, ग्राउंड लेवल से, ठीक है ना। तो अब हम क्या करें कि ये यहाँ पे पहुँच जाए, तो कैसे करोगे भाई, इसका क्या तरीका है। देखो टोटल डिस्टेंस कितना हमारे पास, हमारे पास अभी कहाँ खड़ी है, 10 मीटर अबव, ठीक है जी। एंड नीचे कितना जाना है, 350, यानी इसको हम ऐड कर देंगे, टोटल में हम इसको ऐड करेंगे, ऐसे हम नेगेटिव में नहीं लेंगे, ऐसे ही लेंगे। तो टोटल में इसको डिस्टेंस कितना लेना है, 360 मीटर तक नीचे जाना है, तभी तो नेगेटिव 350 पहुंचेगी। अब देखो इसको यूनिटरी मेथड से सॉल्व होगा, ये कैसे होगा समझो। <clears throat> मिनट निकालना ना हमें, तो देखो 6 मीटर कितनी देर में जाती है, 1 मिनट में, ठीक है जी। 1 मीटर में, 1 मीटर के लिए कितना टाइम लेगी वो, वन अपॉइंट में 6 minute, okay. Then three, three sixty, okay, three sixty metre के लिए कितना टाइम लेगी वो, one upon six multiply by three sixty, यही होगा, क्योंकि देखो कम से ज़्यादा की तरफ जाएंगे तो मल्टीप्लाई, ज़्यादा से कम की तरफ जाएंगे तो डिवाइड, तो ये कितना आ जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी, ये हो जाएगा 60 मिनट, यानी कि 1 आवर कह लो या 60 मिनट कह लो, आपके पास यही आंसर आएगा। ठीक है जी, समझ गए क्वेश्चन? नहीं समझे तो सिंपल एक चीज़ समझना कि टोटल डिस्टेंस कितना कवर करना है, 10 मीटर तो यहाँ तक का और 350 यहाँ का, 360 मीटर जाना है। अगर 6 मिनट में एक, सॉरी, 6 मीटर के लिए वो 1 मिनट लेती है, 6 मीटर के लिए वो 1 मिनट लेती है, तो 1 मीटर के लिए कितने मिनट लेगी, वन अपॉइंट में 6 मिनट। देन 360 मीटर के लिए कितने लेगी, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। क्लियर? तो ये था आपका एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर, एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर 7। आई थिंक क्वेश्चंस खत्म हो गए। जी हाँ, देन ये चैप्टर खत्म। जल्दी से मूव करेंगे अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। ठीक है जी, इसे कर लीजिए। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स आपके लिए डालिए क्वेश्चंस, मैं सॉल्व करके दूंगा। ठीक है, थैंक यू। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर। थैंक्स।